अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Tarab Khan vlogs. I hope आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ एक नए व्लॉग के साथ। और ये दो दिन का मिक्स व्लॉग है, डिफरेंट एक्टिविटीज़ आपको होती हुई नज़र आएंगी। सो अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलते हैं अपने व्लॉग की तरफ। अभी मैं बना रही हूँ मिक्स सब्ज़ी और इसमें मैंने डाला है आलू, मटर, गाजर, शिमला मिर्च। मैं गर्मियों में इसी तरह से मिक्स सब्ज़ी बनाती हूँ, लेकिन सर्दियों में जो मैं मिक्स सब्ज़ी बनाती हूँ ना, उसमें मैं डालती हूँ आलू, मेथी, मटर, गाजर। अच्छा, कुछ लोग इस तरह से बनाते हुए इसमें गोभी भी डाल देते हैं, मैं नहीं डालती क्योंकि उससे फिर बड़ी एक अजीब सी स्मेल आती है, तो इसलिए मैं इसमें गोभी नहीं डालती। किचन से फ्री होने के बाद मैं बेडरूम में चली गई थी और सो गई थी। आज मैंने शावर भी नहीं लिया था, उठी हूँ तो साढ़े पाँच हो रहे थे। मैंने सोचा देखती हूँ बाहर शायद कोई मौसम अच्छा बना हुआ हो, क्योंकि आजकल तो लाहौर में बहुत हब्स और गर्मी चल रही है। बाहर आई हूँ तो अक्सर नीचे पोर्च और सारा बाहर का एरिया वॉश कर रही थी।
हाँ, क्योंकि बारिश का मौसम बन रहा है, वहाँ पानी रुक जाएगा वरना।
जब भी बारिश होती है ना तो मेरी वाली लाइन में जितने भी घर हैं पूरे रोड का पानी हम सबके घरों के आगे आकर इकट्ठा हो जाता है, क्योंकि पानी का जो फ़्लो है ना वो शायद हमारे घरों की तरफ ही है। तो मैं अक्सर को यही कह रही थी कि बाहर जो फ्लोर वेस्ट है वहाँ से सारा कचरा उठा लेना, क्योंकि अगर बारिश आ गई एक तो वैसे ही पानी रुक जाता है और फिर अगर ये पड़ा हुआ हुआ तो ज़्यादा ही रुक जाएगा। बेटा मेरा यहाँ पर बैठकर पढ़ रहा था और मैं अपने हस्बैंड का वेट कर रही थी। असल में मुझे कुछ काम था, बाहर जाना था। मैंने अपने सूट के साथ एक lace लेकर आनी थी और भी इक्का दुक्का चीज़ें थी जो मैंने बाहर से बाय करनी थी, तो बस मैं उन्हीं का वेट कर रही थी। असल में मुझे ज़रा सर में दर्द था और ड्राइव मुझसे होनी नहीं थी, इसलिए मैंने उनको कहा कि आप आएँ और आप मुझे लेकर जाएँ। तो बस वो आ जाएँ तो फिर मैं जाती हूँ बाहर। और मुझे इतना कोई गुस्सा चढ़ता है कि जब भी मैं गेट बंद करने लगूँ ना तो इस तरह से मेरे hath gandhe हो जाते हैं। मतलब साफ़ सुथरे hath और सिर्फ एक ये कुंडी लगाने से hath इतने gandhe हो जाते हैं। असल में मेरे हस्बैंड इधर अक्सर ही डब्ल्यू डी फोर्टी डालते रहते हैं ताकि ये कुंडी आराम से लग सके। जंग वगैरह आ जाता है ना तो डब्ल्यू डी फोर्टी वो जंग को ख़त्म कर देता है। उसके बाद वो कपड़े से हमेशा इसको साफ़ भी करते हैं थोड़ी देर के बाद, लेकिन फिर भी अंदर ये लिक्विड सा रह ही जाता है और जब भी गेट बंद करने लगूँ तो hath इस तरह से gandhe हो जाते हैं। अच्छा खैर फिर आ, मैं चली गई थी मार्केट और ज़्यादा दूर नहीं गई थी, वरना जहाँ से मैं लेसेस वगैरह लेती हूँ वो मार्केट बहुत दूर है। ये मेरे घर के साथ ही दो तीन शॉप्स थी, बस मैं वहीं से जो मुझे अच्छी लगी मैंने वो ले ली। ये सूट मैंने आपको अपने एक पिछले व्लॉग में दिखाया था ना, ये मेरे हस्बैंड ने मेरे लिए ऑर्डर करवाया था और अब तो मेरा ख्याल है डेढ़ दो माह हो गए इस सूट को आए हुए, लेकिन मैंने अब तक सिलवाया ही नहीं था। ब्लैक एंड वाइट जो lace आपको नज़र आ रही है ये मेरे एक और सूट के लिए, वो भी मैं आपको दिखाऊँगी इंशाल्लाह, जब स्टिच हो जाएगा तो फिर मैं आपको दिखाऊँगी।
तो यहाँ पर ये वाली लेसेस अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि ये मैंने कैसी ली हैं। मेरे घर के साथ ना ज़्यादा नहीं लेकिन दो से तीन शॉप्स हैं, वहाँ से भी बस ज़रूरत के मुताबिक इतनी अच्छी तो नहीं लेकिन गुजारे लायक लेसेस मिल ही जाती हैं। अभी क्योंकि मेरा दिल नहीं कर रहा था ज़्यादा दूर जाने का, इसलिए मैंने सोचा कि जो भी है बस ले लूँगी ताकि सूट स्टिच होने के लिए जा सके। अच्छा, इसमें एक तो मैंने lace ये ली है, ये मैंने लगवानी है दुपट्टे पर, और वो जो ऊपर है ना lace छोटी वाली, ये मैंने लगवानी है शर्ट पर, ये जो छोटी ऊपर आपको नज़र आ रही है। असल में ना ये मुझे मिली काफ़ी मुश्किल से, क्योंकि मैं चाह रही थी कि एक तो मुझे lace भी अच्छी मिले, नफीस सी मिले और उसमें शाइनिंग भी ज़रूर हो। जैसे आप मेरे सूट में देख रहे हैं ना, डल गोल्ड की हल्की हल्की सी शाइन आ रही है, इसलिए मैं चाहती थी कि lace भी ऐसी मिल जाए मुझे जिसमें बेस कलर भी हो और हल्की हल्की शाइन भी हो। तो शुक्र है कि वो मर्ज़ी के मुताबिक मुझे मिल ही गई, और मिली काफ़ी महंगी थी वैसे, इतनी इसकी प्राइस है नहीं जितनी महंगी उसने मुझे दी है। खैर बटन्स भी ये देखें मैंने ये वाले ले लिए हैं, और लकीली ना मुझे सूट के बिल्कुल कलर्स के साथ यही बटन्स मिल गए। काफ़ी छोटे थे लेकिन बहरहाल अच्छे लग रहे थे मुझे। वैसे भी ना बारीक लेसेस, छोटे छोटे नफीस से बटन, मैं कहती हूँ चीज़ें नफीस एलिगेंट होनी चाहिए, वो बड़ी बड़ी सी लेसेस, बड़े बड़े से बटन्स, वो मुझे कोई इतना अट्रैक्ट नहीं करते, इसलिए मेरी कोशिश होती है कि बस चीज़ एलिगेंट होनी चाहिए। अभी मैं यहाँ पर मैंने देखें लाइट ऑफ़ की है, फ्लैश अपने कैमरे का ऑफ़ किया है, और फिर मैंने आपको दिखाया ताकि कलर सही तरह से आपको समझ आ सके। तो इंशाल्लाह बस एक दो दिन तक जाऊंगी, ज़रा तबीयत ठीक हो जाए तो फिर टेलर को मैं ये अपने कपड़े देकर आऊँगी। उसके बाद कुछ चीज़ें थी ग्रोसरी की, ग्रोसरी की तो नहीं कह सकते, रूटीन में जैसे आइसक्रीम वगैरह होती हैं, बस वो ली थी। और आज आपको मेरे वॉइस ओवर से भी अंदाज़ा हो रहा होगा कि अभी जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ ना तब भी थोड़ी तबीयत जो है वो अप डाउन सी ही है। आइसक्रीम्स ली थी बच्चों के लिए, साथ में बूंदियाँ ली थी। बूंदी तो मैं घर में रखती ही हूँ क्योंकि हस्बैंड का किसी भी वक्त दिल कर जाता है दही बल्ले खाने का, तो बूंदी अगर घर में पड़ी हुई हो ना तो मुझे दही बल्ले बनाने में आसानी रहती है। दो मैंने ये पॉन्ड्स के फेस वॉश लिए थे, छोटे वाला अपने लिए लिया था और ये बड़े वाला मैंने समिया के लिए लिया था। जब भी मैं मंथली ग्रोसरी करने के लिए जाती हूँ ना तो समिया और अक्सा के फेस वॉशेज़, उनके सोप्स, उनके शैम्पूज, सर्फ, टूथब्रश, टूथपेस्ट, वो सब मैं मंथली ग्रोसरी में ही ले आती हूँ। लेकिन समिया का फेस वॉश इस बार वो अपने घर भूल आई थी, तो इसलिए अब मैंने इसको न्यू ला कर दिया है। घर आई हूँ तो हस्बैंड का एक सूट सिल कर आया हुआ था। मैं वापस आई तो समिया ने मुझे बताया कि बाजी टेलर आया था। टेलर हमारा इतना पुराना है, वो घर ही दे जाता है कपड़े सी कर अब ना, और अक्सर मैं उसको घर भी बुला लेती हूँ। अगर मैं ना जा पाऊँ ना और मैंने अपने कपड़े सिलने सिलने के लिए देने हों तो मैं उसे घर ही बुला लेती हूँ, तो वो घर से ही ले जाता है फिर मेरे कपड़े। अब जनाब इस सूट को सबसे पहले मैं वॉश करूँगी, उसके बाद इसको कलफ लगाऊंगी और फिर ही ये प्रेस होगा।
तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था कि मैंने अपने लिए हब से न्यू bag buy किया है, वो मैं अब तक आपको दिखा नहीं सकी थी, I am sorry. आज मैंने कहा सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाती हूँ, क्योंकि काफ़ी लोग कह रहे थे कि जो bag आपने buy किया था वो दिखा दें। तो सबसे पहले तो मैं bag लेकर गई थी बाहर के गार्डन में बैठ के आराम से आपको दिखाऊंगी, क्योंकि सनलाइट में ना चीज़ हमेशा क्लियर और अच्छी नज़र आती है। लेकिन मैं बाहर गई हूँ तो आ, मुझे बस इरिटेशन शुरू हो गई थी, क्योंकि हीट और सनलाइट जो थी ना वो सीधा मेरे मुंह पर आ रही थी, तो इसलिए फिर मैं अंदर आ गई। मैंने सोचा अंदर बैठ कर दिखा देती हूँ। तो ये है जी bag जो मैंने हब से buy किया है और इस पर इसमें मैंने चीज़ें अपनी डाल ली हैं, इसलिए मैं अंदर से ओपन करके नहीं दिखाऊंगी आपको, लेकिन टैग मैंने नहीं उतारा था। मैंने सोचा कि पहले मैं आपको दिखा दूं, फिर ही मैं इसका टैग ओपन करूंगी। और हब जो है वो मेरा फेवरेट ब्रांड है फॉर bags. इसके अलावा जुलके भी एक ब्रांड है, उसके भी bags मुझे बहुत ज़्यादा पसंद हैं। तो मैंने जब भी buy करना होता है ना तो हब या फिर जुलके, इनसे मैं बहुत शौक़ से bag buy करती हूँ। अच्छा, इसके साथ ये एक स्ट्रैप भी है, आपकी मर्ज़ी है आप लगाएं ना लगाएं। जैसे अगर ट्रैवलिंग पर जाना हो तो शोल्डर पर अगर कैरी करना है तो उसके लिए स्ट्रैप बहुत फिर हेल्पफुल रहती है। लेकिन मैंने फ़िलहाल उतार दिया क्योंकि मुझे इसकी लुक इसी तरह से ही अच्छी लग रही थी। आप लोगों ने मुझे बताना है कि आपको मेरा bag कैसा लगा। एम्पोरियम मॉल वाली जो ब्रांच है ना हब की, ये मैंने वहाँ से buy किया है और इसकी जो प्राइस है वो है बीस हज़ार एक सौ नब्बे, twenty thousand one hundred and ninety का ये bag है। इसके साथ साथ मैंने इनका ये क्लच या wallet जो भी आप कह लें, बेसिकली तो wallet ही बोलेंगे इसको, ठीक है। <laughs> तो ये मैंने wallet भी buy किया है क्योंकि क्लच डिफरेंट होता है, it's wallet basically. तो बहरहाल जी ये मैंने buy किया है और इसके अंदर मैंने बड़ी अपनी पिक्चर्स वगैरह ये वो मेरे मेरा ATM card, ID card सब कुछ लगा हुआ, तो वो मैं थोड़ा सा छुपा रही थी। तो मैं सोच रही थी कि अंदर से सारी पॉकेट्स मैं आपको दिखाऊंगी। इसका ये फ़ायदा है कि इसमें ना मोबाइल के लिए भी अंदर जगह है और उसमें बड़े अच्छे तरीके से मोबाइल आ भी जाता है। और ये जो wallet है ये मैंने buy किया है साढ़े सात हज़ार का। तो मैंने ये दो चीज़ें buy की थी वहाँ से। उसके बाद रात में बच्चों को मैंने सुला दिया था क्योंकि सुबह स्कूल जाना था उन्होंने, और मैं और मेरे हस्बैंड जाग रहे थे। आज मुझे नींद नहीं आ रही थी तो मैं अपने हस्बैंड के साथ बैठकर ही टाइम स्पेंड कर रही थी। तो भूख, हल्की हल्की सी भूख फील हुई, क्योंकि हस्बैंड के साथ मैं जब भी रात को बैठती हूँ ना, पता नहीं क्यों हल्की हल्की सी भूख फील होने लग जाती है, क्योंकि उस वक्त हम दोनों एक दूसरे से गपशप करते हैं, बातें करते हैं, तो दिल करता है कि कोई थोड़ी बहुत चीज़ हो, मुंह चलता रहे बस साथ साथ, मुंह खाने के लिए भी चलता रहे और बातें करने के लिए भी चलता रहे। तो हमने ये टेक्सास चिकन से इनकी ये चिकन स्ट्रिप्स हैं, बहुत मज़े की होती हैं यार। एक तो स्पाइसी नहीं होती, रात में हैवी नहीं लगती अगर खा भी लें। बहुत ही मज़ेदार फ्लेवर है, बहुत अच्छी लगती हैं मुझे। वैसे मुझे टेक्सास चिकन इतना कोई पसंद नहीं है, लेकिन इनकी चिकन स्ट्रिप्स वाकई में अच्छी हैं।
और जैसे ही ये हमारा आई ना डिलीवरी तो मेरे हस्बैंड कह रहे थे कि इंसान बनो जाकर प्लेट्स या डिश वगैरह ले आओ। मैंने कहा मेरा उठने का भी दिल नहीं कर रहा, बस इसी में ही खाते पीते हैं। यार क्या हुआ, पहले जब हम छोटे होते थे इसी तरह चीज़ें खा लेते थे ना, तो अब कौन सा ऐसे कोई फैंसी हो गई है हमारी लाइफ कि हम इस तरह खा नहीं सकते। <laughs> तो इसी तरह हमने बस यहाँ केचप डाली और इसमें अच्छी तरह से डबो डबो के हम यहाँ पर चिकन स्ट्रिप्स इंजॉय कर रहे हैं और साथ में बातें भी कर रहे हैं। ये जो हस्बैंड और वाइफ का टाइम होता है ना, एक दूसरे के साथ बातें करने का, मजाक करने का, ये बड़ा अच्छा टाइम होता है। अल्लाह पाक सब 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 कपल्स को आ, आ, सब कपल्स में बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करे। मेरी तो सबके लिए दुआ है। बस उसके बाद फिर आइसक्रीम मैंने और मेरे हस्बैंड ने इंजॉय की। मूवीज़ मैं और मेरे हस्बैंड इकट्ठे नहीं देखते क्योंकि मेरे हस्बैंड होली सोली सिर्फ इंग्लिश मूवीज़ देखते हैं, मैं नहीं देखती इंग्लिश मूवीज़, मुझे पसंद नहीं है। मैं इंडियन मूवीज़ बहुत शौक़ से देखती हूँ। तो बस यही था मेरा आज का व्लॉग, जो भी था जैसा भी था आप लोगों को दिखा दिया मैंने। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।